हेलो स्टूडेंट, स्वागत है हमारे चैनल bsc education lectures में। हम पढ़ रहे हैं BSc 3rd year maths 3rd paper unit fourth. ठीक है, तो वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। discrete maths की आप लोग यूनिट फोर्थ कर रहे हैं यहाँ पे। ठीक है, तो जो यूनिट फोर्थ है उसमें वृक्ष के बारे में बताया गया है। वृक्ष मीन्स ट्री, क्या कह रहा था इसमें देखो, बिना किसी इन वृक्ष कौन सा होगा, जैसे कि कोई परिपथ, जैसे कि बिना किसी परिपथ का कोई आलेख, उसे वृक्ष कहेंगे। बिना परिपथ का यदि कोई आलेख है तो उसे वृक्ष कहते हैं। ठीक है, इसकी डेफिनेशन लिखेंगे। Bsc 3rd year की और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल की playlist पर जाइए, क्रम से क्वेश्चन सॉल्व करवाए गए हैं यूनिट बाय यूनिट। ठीक है, तो बिना किसी परिपथ, बिना किसी परिपथ के एक संबद्ध आलेख को वृक्ष कहते हैं। ठीक है, इसकी डेफिनेशन इतनी जैसे पूछी जाए तो आप लोग लिख सकते हो। अब देखो इसके एग्जाम्पल में अपन क्या लिख सकते हैं, ये देखो बिना किसी परिपथ के, यानी कि इसका होगा अपन मॉड we का होगा फर्स्ट, ये वृक्ष कैसा बनेगा ये वाला, ये देखो, यानी कि दो, ये कितना हो गया अपना दो शीर्ष का वृक्ष। ठीक है, अब जैसे कि अपन को ये यदि mod v is equal to three है तो अपन ये किस प्रकार बनाएंगे, ये देखो ऐसा और ऐसा, ये अपने तीन हो गए। ठीक है, या फिर कैसा बना सकते, एक शीर्ष, दो शीर्ष और तीन शीर्ष। ठीक है, या, या तो अपन इस प्रकार से, मतलब तीन शीर्ष बनने चाहिए, जैसे कि इसके दो शीर्ष थे तो दो, ये कहलाता अपना वृक्ष, बिना परिपथ का बनाएंगे वृक्ष। ठीक है, जैसे उसमें पूछा जाए कि इत-, इसका वृक्ष बनाइए तो आप लोग इस प्रकार बनाएंगे, यानी इसमें चार शीर्ष यानी चार शीर्ष होने चाहिए, एक दो तीन चार। ठीक है, ये चार शीर्ष का बन गया। आप जैसे क्वेश्चन, जैसे कि मान के चलो एग्जाम्पल के तौर पे पूछा जाए छह शीर्षों सहित वृक्ष निर्मित कीजिए, छह शीर्षों सहित वृक्ष निर्मित कीजिए, तो इस, इसको किस प्रकार करोगे ये देखो। ठीक है, आप लोग नोट्स बनाते जाइएगा, ठीक है, और साथ में लिखते भी जाइएगा ताकि पेपर में फिर आपको बार-बार वीडियो देखने की जरूरत ना पड़े, आप लोग खुद अपने नोट्स में से पढ़ सको। ठीक है, जैसे कि अब ये छः है अपन को, तो देखो एक दो तीन चार पाँच छः, एक तो ये हो गया अपना। ठीक है, इसको दे दो अपन ए। अब सेकंड देखो अपन क्या बना सकते हैं, छह शीर्ष बनने चाहिए, ठीक है। तो जैसे अपन इस प्रकार से भी बना सकते, एक दो तीन चार पाँच छह शीर्ष, ठीक है, ये छह हो गए। और किस प्रकार बन सकता है ये देखो, एक दो तीन चार पाँच छह, ठीक है, ये छह शीर्ष। छह शीर्ष को अपन कितने प्रकार से बना सकते हैं यहाँ पे ये बता रहे हैं, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच छह, ठीक है, इतने प्रकार से छह वाला शीर्ष और एक प्रकार और है इसका, देखो एक दो तीन चार पाँच छह, ठीक है, इस प्रकार ये छह शीर्ष शायद। इस प्रकार जैसे अपन को पांच शीर्ष शायद पूछा जाए तो अपन को पांच शीर्ष बनाते हैं, ये कहलाते हैं वृक्ष, tree, ठीक है। अब वृक्ष भी कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि अपने नियत वृक्ष, क्रमित नियत वृक्ष, व्यंजक वृक्ष, ठीक है। तो इसके लिए भी हम आपके लिए आप आगे डेफिनेशन बता रहे हैं। अब जैसे यदि आप लोगों को क्वेश्चन पूछा जाए कि नियत वृक्ष निम्न को समझाइए, यानी कि फर्स्ट जैसे कि अपन को नियत वृक्ष पूछा जाए और क्वेश्चन दे दिया जाए कि निम्न को दर्शाइए, क्रमित नियत वृक्ष, ये वृक्ष के प्रकार होते हैं, व्यंजक वृक्ष। इस, इस प्रकार से आपको क्वेश्चन पूछा जाए कि निम्न को समझाइए, नियत वृक्ष, क्रमित नियत वृक्ष और व्यंजक वृक्ष। इसे कहते हैं रूटेड, रूटेड tree, इसे कहते हैं ऑर्डर्ड रूटेड tree, ठीक है। ये होते हैं अपने, आप नियत वृक्ष की डेफिनेशन देखे, देखते हैं। सबसे पहले नियत वृक्ष क्या कहलाता है, रूटेड tree. इसकी डेफिनेशन होगी एक नियत वृक्ष एक विशिष्ट शीर्ष सहित वृक्ष होता है जिसे जड़ कहते हैं, मतलब इसे जड़ बोलते हैं नियत वृक्ष को। एक नियत वृक्ष, एक नियत वृक्ष मतलब इसकी डेफिनेशन पूछी जा सकती है, ठीक है। फिर आप लोग को बताएंगे व्यंजक वृक्ष को किस प्रकार सॉल्व करते हैं आगे, ठीक है, आगे वीडियो को मैं, तो आप लोग playlist देखते रहिएगा। नियत वृक्ष एक विशिष्ट शीर्ष सहित वृक्ष होता है, विशिष्ट शीर्ष सहित वृक्ष होता है।
जिसे जड़ कहते हैं, ठीक है, जिसे जड़ कहते हैं। इसे आप देखो किस प्रकार प्रदर्शित करते हैं, प्रदर्शन आप लोगों को जरूर लिखना है, ठीक है। ठीक है, ये होता है नियत वृक्ष। देखो जड़, ये कहलाया अपना यहाँ पे नियत वृक्ष, ठीक है। यहाँ पे इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, प्रकार से नहीं, देखो रुक जा दो मिनट, इस प्रकार से भी इसको प्रदर्शित कर सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं दूसरा क्रमित नियत वृक्ष। ये अपना ऑर्डर्ड रोटेड tree. यदि किसी नियत वृक्ष के प्रत्येक शीर्ष तथा उस शीर्ष को छोड़ने वाली कोर का नेवनल किया जाए तो ऐसा वृक्ष क्रमित नियत वृक्ष कहलाता है, ठीक है। अब देखो इसका डायग्राम देखो, सबसे पहले ये अपना डायग्राम क्रमित नियत वृक्ष का, जैसे इसकी डेफिनेशन पूछी जाए तो आप लोग ये लिख सकते हो और ये डायग्राम बनाना है आप लोग के लिए, ठीक है। जैसे अपन को डेफिनेशन में बोला गया, यदि किसी नियत वृक्ष के प्रत्येक शीर्ष तथा उस शीर्ष को छोड़ने वाली कोर का, यानी कि जैसे अपन किसी जो वृक्ष है उसके मतलब जो नियत वृक्ष किया है उसके शीर्ष, उस शीर्ष को छोड़ने वाली कोर का नेबनल किया जाए तो ऐसा वृक्ष क्रमित नियत वृक्ष कहलाता है, ठीक है। अब आते हैं व्यंजक वृक्ष क्या कहलाता है, ये देखो, ये अपनी व्यंजक वृक्ष की डेफिनेशन। किसी व्यंजक जिसमें गणितीय सं-, गणितीय संक्रिया योग, व्यकलन, गुणन, विभाजन एवं घातांक को एक क्रमित नियत वृक्ष के रूप में व्यक्त किया जा सके उसे व्यंजक वृक्ष कहते हैं, ठीक है। देखो अब जैसे अपन को इसमें बोला गया, जैसे किसी गणितीय, गणित में मतलब जोड़ना, भाग, घटाने सब कुछ होता है, योग, व्यकलन, गुणन, विभाजन, घातांक, तो मतलब इसको क्रम से, क्रम से लिखना या लगाना को व्यंजक वृक्ष कहते हैं। अब जैसे देखो ये है अपना इसका example, two plus five into seven minus nine into forty two. अब जैसे माइनस, सबसे पहले अपन माइनस देखो, माइनस अपन के कौन कौन से देखो, ये है अपना माइनस, माइनस से अपन का गुणा आया और धन आया, मतलब गुणा और धन आया, ठीक है। तो अपन ने धन एक्स, मतलब अपन को इस प्रकार जमाना पड़ता है, ये कहलाता है व्यंजक वृक्ष। इस प्रकार से अपन आगे सॉल्व करेंगे सवाल। ये वाला जो क्वेश्चन हम आगे वाले आने वाली वीडियो में सॉल्व करवाएंगे, ये किस प्रकार सॉल्व किया गया है ये भी बताएंगे। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। Thank you.